नमस्कार आप देख रहे हैं देश रोजाना, मैं हूँ बेनजिर हाश मी, मुलिटिन में शुरुआत करेंगे पहले दिन भर की कुस ताजा सुर्ख्यों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाड की बड़ी और खास खबरों की दिली के नीमा हॉस्पिटल में डॉक्टर की गोली मारकर हत्या करने का मामला आया सामने, दो नावालिगों ने ड्रेसिंग करवाने की बहाने कैबिन में घुसकर फाइरिंग कर वारदात को दिया अन्जाम माराष्ट के बदलापूर में दो वच्चियों से योन शोषण मामले में पुलिस ने स्कूल प्रिंसिपल को किया गिरफतार, 23 सितंबर को पुलिस एंकाउंटर में एक अरोपिकी हो चुकी है मोत हर्याणा चुनाब में प्रचार के आकरी दिन नुह पोचे राहूल गांधी, राहूल यहां से दक्षिण हर्याणा को साधने की कोशिश की, भाषण में भाषपा और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पर जम कर साधा निशाना मनिपूर में छे दिन से बंधक दो मेते यूवक हुए रहा, मुखे मंत्री ने जानकारी दी, यूवक सेना भड़ती के लिए गए थे, गलती से कुकी इलाके में घुसे तो बनाया गए बंधक केज़िवाल की रहा पर आपाटी के नेता मनिशिशो दिया, कल खाली करेंगे अपना बंगला, हर भजन के घर में होंगे शिम बागनादेश ने भारत समेट पाँच देशों से अपने राजनाईक को वापस बुलाया, इसमें भारत के उचाय युक्त, मुस्त, फिजूर, रहमान और सन्युक्त राश्ट में स्थाई, पटिनीदी मुहमद अब्दुल मुहीत भी शामिल मरेली में पठाका फैक्टरी में हुआ विसफोर्ट, तीन लोगों की हुई मौद, पाँच, मकान गिरे, छे से ज़्यादा लोग घायल, जेसी भी से रेस्क्यू जारी, पुलिस और गाह वालों ने घायलों को अस्पताल पहुचाया, दो दरोगा समित चार सस्पेंड और बात करें शेयर बाजार की तो सेंसेक्स में सत्रा सो अंक की वर्ट, ये ब्यासी हजार पांसो पर कारुबार कर रहा, तो वही निप्टी भी पांसो अंक फिसला साल के आखिर तक 78,000 तक जा सकता है सोना तो ये ते दिन बर की कुस्ताजा सुर्खिया, अब बात करते हैं हर्याना की बड़ी और खास ख़बरों की हर्याना कॉंग्रेस में कुमारी शेलजा और भुपेंद्र हुड़ा का अलग अलग गुठ है, दोनों की बीच अकसर सीम पद को लेकर टकरार चलती रहती है मैं कुछ दिन पहले ही राहुल गांदी ने मंच पर दोनों नेताओं के हाथ भी मिलवाये थे दरसल आपको बता दें कि हर्याना में मतदान से दो दिन पहले बड़ी रादनीति खल्चल हुई है सिर्सा से सांसत कुमारी शेलजा ने गुरुवार को सोनिया गांदी से दिल्ली में जन्पत पर मुलाकात की करीब आदे गंटे तक दोनों की मुलाकात चली हर्याना की रादनीति को लेकर चर्चा हुई जिसके बाद पूर्व सियम भुपेंदर हुड़ा खेमे की बेचेनी और बढ़ गई है वहीं हर्याना की रादनीति भी इस मुलाकात से गरमा गई है क्योंकि कुमारी शालजा सियम पत की दावेदार है हर्याना में चुना परचार के आखरी दिन राहूल गांदी नुहू पोशे दरसन नुहू मुस्लिम भाहूले इलाका है जिसे कॉंग्रेस का गड़ भी कहा जाता है आपको बता दे कि राहूल ने यहां से दक्षिड हरयान को साधने की कोशिश की उन्होंने अपने भाशन में भाशपा और परधान मंतरी नरेंद्रों मोदी पर जम कर निसाना शाधा कि मोदी सरकार ने अपने दोस्तों समेत देश के 20-25 लोगों का अर्बों का कर्ज माफ कर दिया है लेकिन किसानों का कितना कर्ज माफ किया उन्होंने कॉंग्रेस उमीदवारों को वोट देने की अपील की साथ ही राहूल ने कहा कि भाशपा को वोट मत देना राज्य की दूसरी और छोटी पार्टियों को भी अपना वोट मत देना क्योंकि वे भाशपा की ही ABC पार्टिया है इनमें और भाशपा में कोई अंतर नहीं है हर्याडा में चुनावी महल के बीच लखीमपूर खीरी में हुई किसानों की हत्या को लेकर लोगों में गुस्सा अभी तक जारी है किसान अपना गुस्सा दिखाते हुए रेलवे ट्रेक पर अपनी मांगों को लेकर सरकार के खिलाफ विरोध जता रहे हैं आपको बताने कि किसानों ने अपनी मांगों को लेकर अंबाला दिली सेक्षन पर रेलवे ट्रेक जाम कर दिया जिससे ट्रेनों का संचालन बादित हो गया द्रसल भारती किसान यूनियन शहीद भगत सिंग यूनियन के राष्टे महासचीब अमरजीत सिंग महोडी के अध्यशिता में करीब 50-60 किसान महोडा गाब के पास रेलवे ट्रेक पर जाकर बैट गए और नारेबाजी की पंजाम में शंभू और चंदीगड के पास लालडू में भी किसानों ने ट्रेक जाम कर अपना विरोध दर्ज कराया आपको बता दें कि किसानों की मांग के समर्थन में परदशन दुपैर साड़े बारा बजे शुरू हुआ जो धाई बजे तक चलता रहा अंदोलन के कारण अंबाला दिल्ली रेल लाइन पर ट्रेनों का संचालन प्रभावित हुआ जिससे यात्रियों को पहुत परेशानियों का सामना गरना पड़ा ट्रेक जाम के दुरान कट्रा से आई बंदे भारत एक्सप्रेस फस गई रेलवे प्रशासन ने स्थीती पर काबू पाने और ट्रेक को जल से जल खाली कराने के लिए भारी संक्या में रेलवे पुलिस बल तेनात किया परदशन समात होने के बार ट्रेनों की आवाजाई दीरे-दीरे समानने हो गई हर्याणा के पलवल जिले में विधानसवा शुराब में मतदान के दिन यानि 5 अक्टूबर को ड्राइड गोशित करने का उदेशे है दरसल मतदाता को मतदान के दिन मुफ्त शराव वितरन के माधियम से प्राभावित करने पर रोक लगाने के लिए ये उदेशे जारी हुआ है ये जानकारी देते हुए जिला निर्वाजन अधिकारी ने कहा कि जिले में 5 अक्टूबर को मतदान और 8 अक्टूबर को मतदान के दिन ड्राइड रहेगा और आदेशों की अभहिलना करने पर संबंदित व्यक्ति के खिलाब एक्ट के तहट सक्त कारवाई भी की जाएगी कोई भी स्पिरिट युक्त या शराब और इसी तरह की प्रकतिक के अन्य प्रधात किसी होचेल में बेशने या वितरित नहीं किये जाएंगे 48 घंटे की अबधी के दोरान मतदान छेतर के भीतर घर शराब खाने दुकान या कोई अन्यस्थान सारजनिक या नीजी होचेल पर शराब बेशना या परोसना परतिबंदित रहेगा 11 मालिकाना, होटेल, रेस्टोरेंट और शराब खाने के अपूर्टी के लिए लाइसेंस की भीविन शरेणियों के तहत काम करने वालों को भी इन दिनों में शराब परोसने की अनूमती नहीं दी जाएगी महीं उचाना की का पास मंडी में हुई जश्पा और आजास हमाज पार्टी की जन आश्रिश राली का योजन के दोरान पूर्व डिप्टी सीएम दुश्यन चोटाला ने शायराना अंदाज में कहा कि दिल का रिष्टा है खास उचाना से जीवन की आस है और विश्वास है जब तक जीऊंगा उसके बीच रहूंगा दुश्यन की उठे की लाश उचाना से दुश्यन चोटाला ने कहा कि भाजपा का सीएम भी पर्ची से बनता है दिली से एक पर्ची आती और विधायकों को पड़का सुना दी जाती है वहीं कॉंग्रेस में सीएम खर्ची से बनत है बताते चले कि रैली में जश्पार राश्ची अधियक डॉक्टर अजे चोटाला अजास समाज पार्टी परमुक सांसर चंदर शेकर आजास नैना चोटाला भी मुझूद रहीं तो वहीं चंदर शेकर आजात ने कहा कि उचाना में कुछ आसामाजिक तत्वों ने हमें कोशिश की लेकिन हम किसान कमेरे हैं डरने वाले नहीं हैं दुश्यंत ने कहा कि उन्होंने उचाना को एक हलका नहीं बलकि अपनी परिवार माना है आखरी सांस तक यहां के लिए काम करते रहेंगे तो यह थी दिन बर की कुछ ताजा सुर्खियों के साथ हर्याणा की बड़ी और खास खबरे कलफिर होगी मुलाकात ऐसी ही ताजा खबरों के साथ तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं देश रोजाना नमस्कार तब रहे हमारे साथ हर्याणा की बड़ियों के लिए बने अए और वाहे हैं